Cause I just wanna go, go, go to the deep end.
अगर फ्रेंड्स आपके पास है vivo का T3 5G तो आज इस वीडियो में आपको बताएंगे इसी फोन की top 65 plus tips and trick और कुछ हिडन फीचर जिनका यूज करके यूज कर सकते हो इस फोन को आप शॉर्टकट तरीके से। जैसे कि इस फोन का स्क्रीन लॉक है, आपका स्क्रीन ऑन किया, फोन को सेक किया तो देख सकते हो फोन की फ्लैश लाइट ऑन हो गई। इस फोन की स्क्रीन off है, ऑन करने के लिए डबल टैप कीजिए, स्क्रीन को ऑन कर सकते हैं, डबल टैप करके स्क्रीन को लॉक कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे हिडन फीचर इस फोन में आपको देखने को मिल जाते हैं जिनके बारे में आज इस वीडियो में आपको पता चलेगा। तो ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल हो सकती है। अगर आपके पास vivo का t3 है या फिर इस फोन को लेना चाहते हो तो वीडियो को देखते रहिए। चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। इस फोन की स्क्रीन पर आप दो एप्लीकेशन को एक साथ यूज कर सकते हो। पहले किसी भी एक एप्लीकेशन को ओपन कीजिए, थ्री फिंगर से आपको इस तरह से क्लिक कर देना है तो आप बैकग्राउंड में किसी दूसरे एप्लीकेशन का यूज कर सकते हो। दो ऐप एक साथ ओपन हो जाते हैं। किसी एक ऐप को आप ज्यादा एरिया में यूज कर सकते हैं। ऊपर वाले को यहाँ पर क्लिक करके इस तरह से करना हो switch तो आप यहाँ पर इसको switch भी कर पाओगे। इस फोन में आपको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को मिल जाता है। इसके लिए इस फोन की डायलर को ओपन करने के बाद थ्री डॉट पर जाइए, कॉल setting पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर रिकॉर्ड का कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक सभी नंबर की कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। अगर आप चाहें तो केवल उन नंबर की कॉल को रिकॉर्ड कर पाओगे जो भी आपने सेलेक्ट की हुई है। तो यहाँ पे आप नंबर को भी सेलेक्ट करके रख सकते हो जिसकी आप कॉल को रिकॉर्ड करेंगे तो यहाँ पे कोई भी अनाउंसमेंट वगैरह नहीं होता, आप साइलेंट तरीके से कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फोन में आपको स्क्रीनशॉट के काफी डिफरेंट फीचर देखने को मिल जाते हैं। आप अलग अलग तरह से स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके लिए फोन की कंट्रोल पैनल को ओपन करने के बाद एस कैप्चर पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर फनी स्क्रीनशॉट देखने को मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद डिफरेंट इमोजी को सेलेक्ट करके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो जिस एरिया का चाहिए। एंड यहाँ पर आप इस तरह से इसको सेव कर पाएंगे तो इस तरह का स्क्रीनशॉट आ जाएगा। और भी डिफरेंट फीचर आपको मिल जाएंगे जिस पर आप यहीं पर जाएंगे और यहाँ पर अब आपको मिलेगा लेसो स्क्रीनशॉट, जिसमें आप स्क्रीन पर इस तरह से अपनी एरिया के हिसाब से इसको सेलेक्ट कर लेंगे तब भी आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को ले सकते हैं। अगर आपको चाहिए स्क्रीन पर लिखकर स्क्रीनशॉट तो वो भी फीचर यहाँ पर मिल जाता है। सिंपल यहीं क्लिक करने के बाद फनी स्क्रीनशॉट पर क्लिक करना है। डूडल स्क्रीनशॉट पर क्लिक करने के बाद आप अपना नाम यहाँ पर सेट कर सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं। ये स्क्रीनशॉट कुछ इस तरह से आपका सेव हो जाएगा। थ्री फिंगर से डाउन करने पर स्क्रीनशॉट इस फोन में आप ले पाओगे कुछ इस तरह से। थ्री फिंगर डाउन करिए, स्क्रीनशॉट आ जाएगा। फोन का volume down button and power button को एक साथ प्रेस करने पर भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इस फोन में आप क्रॉप स्क्रीनशॉट को भी बना पाएंगे, जिसके लिए आपको यहीं पर जाना होगा एस कैप्चर पर। इस आइकन पर सेलेक्ट करने के बाद जिस एरिया का स्क्रीनशॉट चाहिए वो आप स्क्रीन पर इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं। इस फोन में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, तो एज लाइट का फीचर देखने को मिल जाता है। जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा तो साइड से एक लाइट इफेक्ट्स आपको देखने को मिलता है, वो इस फोन में आप ऑन कर सकते हो। इसको ऑन करने के लिए इस फोन की setting को ओपन कीजिए। यहाँ से आपको स्क्रॉल डाउन करने पे मिल जाएगा डायनेमिक इफेक्ट्स, जिस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा ये फीचर, इस पर आप क्लिक करके यहाँ पे आप वेदर वगैरह के लिए सेलेक्ट भी कर सकते हैं। अब सेकंड नंबर पर आपको एज लाइट का फीचर देखने को मिलता है, जिस पर आप ऑलवेज ऑन के लिए ऑन कर दीजिए। अब यहाँ पर आप टाइमर भी सेट कर सकते हैं किस समय से किस समय का आपका ये ऑन रहना चाहिए। एंड जो एज लाइट इफेक्ट्स है उसको आप क्या सेट करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आपको डिफरेंट एज लाइट जो देखने को मिलती है वो मिल जाएंगी। किस कलर में आप शो कराना चाहते हो, कितने समय तक किस कलर का एंड टेम्परेचर वगैरह सब कुछ आप सेट कर सकते हो। ड्यूरेशन वगैरह आप यहाँ पर लगा पाओगे। तो सब कुछ आपको ये फीचर देखने को मिल जाएगा। जितना भी लॉन्ग टाइम या फिर कम टाइम में आप शो कराना चाहते हैं एज लाइट, वो आप कर सकते हैं। आपको सब फीचर यहाँ पर मिल जाएंगे, आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। ये नोटिफिकेशन का रहेगा, नोटिफिकेशन कॉल वगैरह सब कुछ आप यहीं पर आके अपने हिसाब से कस्टमाइज कर पाओगे। एंड कुछ और भी यहाँ पे एनिमेशन स्टाइल देखने को मिल जाएंगी, जिसका फिंगरप्रिंट एनिमेशन स्टाइल को बदलना चाहें, जैसे कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो रहता है वहां पर आप ये स्टाइल को चेंज कर सकते हो। इसके अलावा जब आप अनलॉकिंग करते हैं उसका एनिमेशन चेंज करना है, वो स्टाइल भी आप यहाँ पर चेंज कर पाओगे, वो भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस फोन में फेस एनिमेशन जो रहता है उसको भी आप यहीं से चेंज कर पाओगे। फेस को अनलॉकिंग होते समय ये एनिमेशन भी आप यहीं से चेंज कर सकते हैं। चार्जिंग को प्लग इन करते हैं तब आपको एक एनिमेशन देखने को मिलता है, वो भी आप एनिमेशन स्टाइल यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो बहुत सारी एनिमेशन स्टाइल इफेक्ट्स वगैरह आप यहाँ पर आके चेंज कर पाओगे। स्क्रीन को ऑन off करते हैं तब भी आप यहाँ पर एनिमेशन को सेट कर सकते हैं। स्क्रीन पर लाइट किस तरह से आना चाहिए वो आप यहाँ पर सेट कर पाओगे, कुछ इस तरह से आना चाहिए या फिर यहाँ से। ये भी काफी डिफरेंट features फोन में आपको मिल जाते हैं। इस फोन में आपको डुअल ऐप का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। इस फोन में डुअल ऐप बनाने के लिए इस फोन की setting को ओपन करने के बाद स्क्रॉल करने पर आपको ऐप्स वाले फीचर पर क्लिक करना रहेगा। यहाँ पर ऐप क्लोनर पर क्लिक करके आप ऐप को क्लोन कर सकते हो, जो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं उनका आप यहाँ पर क्लोन बना पाओगे। इस फोन में आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलेंगे, इनका डायरेक्शन चेंज मिलता है, चाहे तो आप इसको भी बदल सकते हैं या फिर यहाँ पर इन्हें हाइड करके इस फोन में जैसा नेविगेशन का यूज करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं। इसको सेट करने के लिए इस फोन की setting को ओपन करने के बाद स्क्रॉल डाउन करने पर आपको देखने को मिल जाता है सिस्टम। सिस्टम ऑप्शन पर क्लिक करके सिस्टम नेविगेशन पर क्लिक करना होगा। अगर आप बटन को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके बटन चेंज कर सकते हैं, इनका डायरेक्शन चेंज होता है। अगर आप जैसा नेविगेशन का यूज करना चाहते हैं तो जैसा नेविगेशन पर क्लिक करके आप जैसा नेविगेशन का यूज कर सकते हैं। लाइन देखने को मिलेगी, इसको भी आप चाहे तो यहाँ से हाइड कर सकते हैं। इस फोन में आपको मिनो विंडो का फीचर देखने को मिलता है, जिसमें आप दो एप्लीकेशन का यूज कर सकते हैं। एक तो मिनो विंडो में रहेगा और एक आपके फुल स्क्रीन में रहेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, पहले कोई भी एप्लीकेशन ओपन करने के बाद रीसेंट बटन को प्रेस करने पर इस आइकन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको स्मॉल विंडो देखने को मिलता है, जिस पर आप क्लिक करेंगे। आप यहाँ क्लिक करके आप इसको बाद में और भी रिसाइज कर सकते हैं और यहाँ पर आप चाहें तो इसको इस तरह से पॉपअप में डाल सकते हैं, इसको ओपन करा सकते हैं, कहीं पर भी बैकग्राउंड में आपका दूसरा एप्लीकेशन काम करता रहेगा। तो इस तरह से आपको ये भी फीचर देखने को मिल जाएगा। इस फोन में आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, तो आपको बनता है कि इस फोन में आप डार्क मोड का यूज करें, जिससे आपकी बैटरी का परफॉर्मेंस काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। जिसके लिए फोन का कंट्रोल पैनल ओपन करने के बाद आपको डार्क मोड थीम सेट कर लेनी है। इस फोन में ऐप डॉट सेट किया हुआ आपको देखने को मिलता है। आप इस तरह से ऐप्स को ओपन करा सकते हैं, चाहे तो इसे डिसेबल करके होम स्क्रीन पर स्टैंडर्ड मोड यूज कर सकते हैं। स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद होम setting पर जाएंगे। यहाँ पर होम स्टाइल स्क्रीन पर क्लिक करके स्टैंडर्ड मोड एंड आपको ऐप डॉट मोड दोनों ही मिल जाते हैं। आप क्या सेट करना चाहते हैं वो आप कर पाएंगे। इस फोन का जब पेजेस आप चेंज करते हैं तो यहाँ पर आपको एक इफेक्ट देखने को मिल रहा होगा, ये भी आप ये स्क्रीन पर ऐड कर सकते हैं। स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद होम setting पर जाने पर आपको देखने को मिल जाता है स्लाइडिंग इफेक्ट्स, इस पर क्लिक करके आपको डिफरेंट इफेक्ट्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। जब आप पेज को चेंज करते हैं तो यहाँ पर इस तरह का इफेक्ट्स अब आपको देखने को मिल जाएगा। तो जो भी आपको अच्छा लगे इस इफेक्ट्स को भी आप स्क्रीन पर ऐड कर सकते हैं। इस फोन में जो ऐप्स का कॉर्नर वगैरह देख रहे हैं आप इसको रिसाइज कर सकते हैं। स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद होम setting पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको राउंडेड कॉर्नर का फीचर देखने को मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करने के बाद आप इसको कितना स्मॉल करना चाहते हैं, कितना लार्जेस्ट करना चाहते हैं, वो आप अपने हिसाब से इसको सेट कर पाएंगे। इस फोन में जो आपको कंट्रोल पैनल में कलर देखने को मिल रहा है इसको आप चेंज कर सकते हैं। तो इसको चेंज करने के लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद यहाँ पे आपको कलर एंड स्टाइल पर क्लिक करना होगा। इस फीचर को ऑन कर दीजिए। अब आपकी स्क्रीन पर जो भी वॉलपेपर सेट है उसके हिसाब से सभी वॉलपेपर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इनमें से किसी भी वॉलपेपर को आप पिकअप कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी फेवरेट कलर तो यहाँ से आप उसको भी अप्लाई कर सकते हैं। कुछ इस तरह से जो भी आपने अप्लाई किया उसी तरह का स्क्रीन पर आपको कलर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप इस तरह से इसका यूज कर सकते हैं। चाहे तो इसे डिसेबल भी आप कर पाएंगे, अगर करना चाहें तो इसको अप्लाई भी कर सकते हैं। इस फोन को जैसे ही आप सेक करते हैं इस फोन की फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इस फीचर को ऑन करने के लिए फ्रेंड्स इस फोन की setting को ओपन कर लीजिए। यहाँ से स्क्रॉल डाउन करने पे आपको शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी देखने को मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करेंगे। या क्लिक करने के बाद स्मार्ट मोशन पर क्लिक करने पर आपको देखने को मिल जाता है shake to turn on the flash light. इस फीचर को ऑन कर दीजिए। अभी ऑन करने के बाद स्क्रीन off होगी। इस तरह से स्क्रीन को ऑन करने के बाद फोन को सेक करना है तो आप इस फोन की फ्लैश लाइट ऑन कर सकते हो। इस फोन की बैटरी परसेंटेज आपको शो नहीं मिलेगी, ना ही इस फोन में जब आप इंटरनेट का यूज करते हैं तो मीटर जो रहता है वो भी शो नहीं मिलता। इसको भी आप ऑन करा सकते हैं। इसके लिए इस फोन की setting में जाने के बाद डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आने के बाद स्क्रॉल डाउन करने पे आपको देखने को मिल जाता है स्टेटस बार, पर क्लिक करने के बाद battery percentage and real time network speed दोनों ही ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अगर आप बैटरी परसेंटेज को शो कराते हैं तो यहाँ पर बैटरी परसेंटेज मिल जाएगी। इसके अलावा आप यहाँ पर जो बैटरी स्टाइल है उसको भी चेंज कर सकते हैं, सर्कल टाइप एंड लैंडस्केप या फिर वर्चुअल जो भी आप सेट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर कर पाओगे। तो बहुत सारे डिफरेंट फीचर हैं यहाँ पर, आप अपने हिसाब से इसको लगा पाएंगे। फोन में आपको स्मार्ट कॉल के फीचर देखने को मिल जाते हैं, जिसमें आप फोन को विदाउट टच किए कॉल को आंसर करा सकते हैं एंड हैंड फ्री से आप रिसीवर पर सेट करा सकते हैं। ये सब फीचर को भी आप ऐड कर सकते हैं। इसके लिए इस फोन की setting में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करने पर आपको शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करना है। यहाँ पर स्मार्ट मोशन पर क्लिक करेंगे। स्मार्ट कॉलिंग ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको स्मार्ट कॉल पहले ऑन कर देना है। अब पहला फीचर है आपका इंस्पायर्ड आंसर का। इस फीचर को ऑन, आपको ये फीचर ऑन करने के बाद कॉल को टच करा के आंसर करने की जरूरत नहीं है। सिंपल रिंग होते फोन को अपनी कान की ओर ले जाइए, ऑटोमेटिक वो कॉल आंसर हो जाएगी। अगर आपका फोन हैंड फ्री स्पीकर पर चल रहा है और आपने ये वाला फीचर ऑन किया है तो आप अपने फोन को विदाउट टच किए हैंड फ्री से डायरेक्ट कान की ओर ले जाइए, ऑटोमेटिक कान वाले स्पीकर में आवाज आना शुरू हो जाएगी। स्मार्ट म्यूट का फीचर देखने को मिलता है। इसको अगर आप ऑन कर देते हैं तो आपके फोन पर अगर कवर यूज है तो आप इस तरह से फ्लिप कर देंगे कवर से, तब आपका कॉल म्यूट हो जाएगा। इस तरह से भी आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपके फोन पर कॉल आ रहा है और आप यहाँ पे अपने फोन को इस तरह से फ्लिप कर देते हैं तब भी आप कॉल को म्यूट कर, कर पाएंगे अगर आपने ये वाला फीचर ऑन किया है। स्मार्ट स्क्रीन ऑन off के आपको काफी फीचर मिल जाएंगे, जैसे कि डबल टैप करके लॉक करना हो, ऑन करना हो या फिर फोन को पिकअप करते स्क्रीन को ऑन कराना हो, तो इन फीचरों को भी आप ऑन कर सकते हो। इसके लिए इस फोन की setting में जाने के बाद स्क्रॉल करने पर आपको जाना है शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर। यहाँ पर स्मार्ट मोशन पर क्लिक करेंगे। स्मार्ट स्क्रीन ऑन off पर क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे फीचर इस तरह से डिसेबल देखने को मिलते हैं। पहले फीचर को जब आप ऑन कर देंगे तो आपका फोन स्क्रीन off इस तरह से टेबल पर रखा होगा। जैसे आप इस फोन को पिकअप करेंगे फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। इस तरह से आप पहले वाले फीचर का यूज कर सकते हैं।
सेकंड नंबर का फीचर रहता है आपका डबल टैप टू वेक। अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो आप स्क्रीन को डबल टैप करके ऑन कर सकते हैं। अगर आप वीडियो को वॉच कर रहे हैं और आप जैसे अपनी वीडियो को वीडियो को वॉच करते समय निगाह हटाएंगे और आप चाहें कि आपकी वीडियो ऑटोमेटिक पुश हो जाए तो आप इस फीचर को ऑन करा के इस फीचर का भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं डबल टैप करके स्क्रीन आपका लॉक हो जाए तो आप इस फीचर को ऑन करा के स्क्रीन को डबल टैप करके लॉक भी कर सकते हैं। इस फोन में आपको स्मार्ट साइड बार देखने को मिलता है जिसमें आप इतने सारे एप्लीकेशन को देख पा रहे होंगे। अगर आप चाहें तो अपना फेवरेट ऐप यहाँ पे डाल सकते हो। इसके लिए इस आइकन पर क्लिक करने के बाद एडिट पर क्लिक कीजिए। यहाँ से किस ऐप्स को रिमूव करना है आप इस तरह से कर सकते हैं, किसको ऐड करना है आप इस तरह से इसको ऐड भी कर पाएंगे। अब जो भी एप्लीकेशन यहाँ पर आपके ऐड है उनका आप यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे जैसे कि हम क्रोम का यूज कर रहे हैं, यहाँ पे आप किसी और ऐप का यूज करना है तो इस तरह से आप ओपन करा सकते हैं उसको फ्लोटिंग विंडो के अंदर। तो फ्लोटिंग विंडो में ओपन होने के बाद आप इसको रिसाइज भी कर सकेंगे बाद में और इसको इस तरह से पॉपअप में भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आपका फ्लोटिंग विंडो कुछ इस तरह से ओपन हो जाता है। जो भी आपको साइड बार में एप्लीकेशन देखने को मिलते हैं वो डायरेक्टली आपके फ्लोटिंग विंडो में ओपन होते हैं। इस फोन में आपको क्विक एक्शन का एक फीचर देखने को मिल जाता है जिसमें आप वॉल्यूम डाउन बटन से किसी भी ऐप्स वगैरह को सेट कर सकते हैं या फिर कुछ शॉर्टकट वगैरह भी लगा सकते हैं। जैसे कि स्क्रीन off है, हमने volume down button long time press किया, डायरेक्टली यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। इसको आप रिप्लेस कर सकते हैं, इसकी जगह आप यहाँ पर बहुत कुछ सेट कर पाएंगे। जिसके लिए आपको सेट करना हो तो फोन की setting में जाने के बाद शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करने के बाद क्विक एक्शन वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आप टॉर्चो को भी लगा सकते हैं, अगर टॉर्चो लगाना है तो लगा सकते हैं, रिकॉर्ड ऑडियो को लगा सकते हैं। अगर यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन करना है तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यूट्यूब ऐप को सेट कर सकते हैं या फिर फोन का कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पर सेट कर पाएंगे। अगर आप फेसबुक को सेट करना चाहें तो वो भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एक बटन, एक बार बैक बटन को प्रेस करने के बाद आपको press and hold power button का फीचर देखने को मिलेगा। अभी आप फोन का power button press and hold करेंगे तो इस फोन का गूगल असिस्टेंट ऑन हो जाता है। आप यहीं पर आके इसको चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर पावर ऑफ मेन्यू के लिए सेट कर देते हैं तो लॉन्ग टाइम पावर बटन को प्रेस करने पर आप पावर ऑप्शन को देख पाओगे। यहाँ से एक स्टेप और वापस आने के बाद आपको इजी टच का फीचर देखने को मिलेगा जिसमें आप स्क्रीन पर एक बॉल को देख पा रहे होंगे। इससे आप बहुत सारे एप्लीकेशन को शॉर्टकट के तरीके से यूज कर पाएंगे, जैसे कि स्क्रीनशॉट लेना हो, कैलकुलेटर ओपन कराना हो, जो भी एप्लीकेशन आपको देखने को मिलते हैं वो आपकी फ्लोटिंग विंडो में ओपन होते हैं। अगर आप इसको डबल टैप करके किसी भी ऐप्स को ओपन कराना चाहते हैं तो डबल टैप पर क्लिक करने के बाद आप कोई भी एप्लीकेशन सेट कर सकते हैं। जैसे कि कैलकुलेटर को सेट किया, डबल टैप करके डायरेक्टली कैलकुलेटर ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे बहुत सारे शॉर्टकट मिलेंगे, double tap, tap and hold, tap and side करने पर या फिर होल्ड एंड साइड करने पर, ये सब आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। और जो इस समय आइकन देखने को मिल रहा है आप इसको भी चेंज कर सकते हैं, जिसके लिए आप कस्टमाइजेशन मेन्यू पर सेट करने के बाद आप डिफरेंट तरीका यहाँ पर शॉर्टकट लगा सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। अगर आप इसकी स्क्रीन को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको रोबोट स्क्रीन, इसके बाद आपको ऑरेंज स्क्रीन और डीडी स्क्रीन वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाती है। जो भी आपने सेट किया वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरह से। एक स्टेप और यहाँ से वापस आएंगे, आपको वन हैंडेड मोड देखने को मिल जाएगा। इसको यहाँ से ऑन कर दीजिए। अब कभी भी आपको फोन वन हैंडेड मोड पर यूज करना हो तो आपको इस तरह से ये क्लिक करना है तो आपका फोन वन हैंडेड मोड पर ऑन हो जाता है।
अगर आप चाहें तो इसको इस हाथ से यूज करना तो यहाँ पर क्लिक करके आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप इसको क्लोज करना चाहते हैं तो इस आइकन पर क्लिक करके इसको चेंज भी करेंगे। एक स्टेप और वापस आ जाइए, आपको face beauty for video call का फीचर देखने को मिल जाता है, जिसको आप यहाँ से ऑन कीजिए। मोड पर जाने के बाद इन ऐप्सों के लिए भी आप ऑन करा सकते हैं, जिसमें आप वीडियो कॉल करेंगे तो आपकी ब्यूटी मोड ऑन हो जाएगा। एक स्टेप वापस आने के बाद फ्लैश नोटिफिकेशन कॉल का एक फीचर देखने को मिलता है। इसको ऑन करने पर आपके फोन पर कोई कॉल वगैरह आएगी तो फोन की फ्लैश लाइट ब्लिंक होगी और आपको पता चलेगा फोन पर कॉल या नोटिफिकेशन है। टेक्स्ट टाइमर पर क्लिक करने के बाद फोन को शेड्यूल पर रख सकते हैं वाइब्रेट के लिए, प्लेन मोड के लिए एंड वाइब्रेट के लिए भी आप यहाँ पर सेट कर पाएंगे। एंड सेट को ऑन off पर भी आप शेड्यूल पर सेट कर सकते हैं, जैसे कि फोन किस समय आपका off होना चाहिए नाइट में और किस समय ऑन होना चाहिए, ये शेड्यूल भी आप यहाँ पर सेट कर पाएंगे। इस फोन का आप कलर मोड चेंज कर सकते हैं, जिसमें आप वीडियो को देखेंगे वीडियो कंटेंट तो वो और भी ज्यादा इन्हांस हो जाएगा। तो इसको सेट करने के लिए इस फोन की setting में जाने के बाद डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ पर स्क्रीन कलर का फीचर मिल जाता है, जिसमें अभी आपका स्टैंडर्ड पर सेलेक्टेड होगा। अगर आप प्रो के लिए सेलेक्ट कर देंगे, आप वीडियो कंटेंट के लिए वॉच करते हैं तो यहाँ पर वीडियो क्वालिटी आपको और भी ज्यादा इन्हांस देखने को मिल सकती है। एक बार बैक बटन को प्रेस कर लीजिए, यहाँ पर स्क्रीन टाइमर वगैरह सेट कर पाओगे। अगर आपको इस फोन का रिफ्रेश रेट चेंज करना है तो यहीं पर आपको वो भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। अगर आप डिफॉल्ट के लिए सेट करना चाहते हैं स्टैंडर्ड मोड तो यहाँ पर आपको वो भी मिल जाएगा। अगर आप डिफॉल्ट में सेट करना चाहते हैं वन ट्वेंटी हर्ट्ज के लिए तो यहाँ पर आप उसको भी सेट कर सकते हैं। इस फोन में ऐप लॉक, ऐप हाइड जैसे सभी फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आप ऐप को लॉक करना चाहते हैं तो उस फोन की setting में जाने के बाद स्क्रॉल करने पर आपको सिक्योरिटी ऑप्शन पर क्लिक करने पर देखने को मिल जाता है प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन। यहाँ क्लिक करने के बाद पासवर्ड वगैरह सेट कर लीजिए कुछ इस तरह से। इसके बाद आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन सेट करने रहेंगे और यहाँ पर डन करने के बाद आप ऐप को लॉक कर सकते हो, यहाँ से ऐप्स को यहाँ से हाइड कर सकते हो। तो ये सब हमने वीडियो अलग-अलग बना रखी है, शॉर्ट वीडियो, जिनमें आप यहाँ पर सेट कर सकते हो तो आसानी से। अगर वो वीडियो आपको देखना है तो आई बटन पर आपको प्लेलिस्ट इसकी देखने को मिल जाएगी। फोन की स्क्रीन आप किसी भी स्मार्ट डिवाइसेस के साथ शेयर कर सकते हैं, जैसे कि टीवी के साथ आपको ये फोन कनेक्ट करना हो तो ये इस फोन में आपको देखने को मिल जाता है स्मार्ट मिररिंग। तो यहाँ पर आप टैप एंड होल्ड करिए इसके ऊपर, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप टीवी को सर्च वगैरह कर सकते हैं, यहीं से आप टीवी को कनेक्ट कर पाएंगे। ये इसकी जो भी स्क्रीन है आप उसके साथ शेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ अमेजिंग फीचर इस फोन के। अगर आप ऐसे ही और अमेजिंग hidden feature इस फोन के बारे में जानना चाहते हो तो नए अपडेट में ऐसे फीचर बहुत सारे मिलते रहते हैं। आपको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और कब कब नए अपडेट मिल रहे हैं वो आपको पता चलेगा। इसके साथ कौन से अपडेट में क्या नया फीचर ऐड हुआ वो भी आपको बताते रहेंगे इसी चैनल पर। तो जरूर से इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। आशा करते हैं फ्रेंड्स वीडियो आपको ये वाली अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.